हम आओ लिए ऐसा है अफसोर कौन सा पुलिस टेशन लिखा है नंजाई कोटे ब्रांच चाहे कोई भी हो बस वो पुलिस टेशन है इतना ही काफी है साथ पेरुमल नाम की एक सड़क है ज्यादा तर तमिल के लोग वही पर रहते थे लेकिन अब अपु के शासन की वज़े से उन्हें प्रवासन करके जाना पड़ा है अब कोई भी तमिल यहां नहीं रहता है सर वापस आने वाले अम अरनाथ के नाम से बहुत डरते हैं सर सच बोले तो यह बहुत बुरा है सर इस प्यारे से शेहर को पापियों ने एक जंगल बना करके रखा हुआ था जबसे तु यहां पर शिकारी बनके आया है यह लोग डर डर क्या भागने लगे हैं पर इतना कुछ होने के बाद भी मैं ही हूँ जो तुमारे साथ अब तक खड़ा हूँ अब तो नंजय कोटी के तुम ही राजा हो तो प्रज्जा पे कुछ आहसान करो ना मालिक ओसा कैता थोड़ी सी हमें भी पिला दो मालिक है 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 इस गाओं में कोई मर्द नहीं है क्या रजेंद्र मर्द क्या और वो भी यहां पर हाँ थोड़ मैं जड़ा नीचे दखो के आठाओं इसलिए नहीं तुमाग थाप कर दिया है हेलो हम जाले हम अपे बम तयार होया के निया है आयाभी तयार करे लागा अरे दिलीवरी करना है तेरे जाथाना ही तेरे तेरे जाखे देख बाई इस बंदे में बहुत गर्मी है मेरी बात तो बहुत हलके में ले रहा है अरे देख क्या रहो इसे होस्पीटल लेकर जाओ सर आप क्या सोच रहे हैं? एक दाओ था जहांके लोगों को वहां से निकाल दिया गया मेरे भी बच्पन की ऐसी ही एक कहानी है उस कहानी को मैं याद करना भी पसंद नहीं करता और जो हम पसंद नहीं करते हैं उसे ही जो भी याद दिलाता है तो उस पर गुस्सा दो आये गई ना इसलिए मैं ऐसी पेश आता हूँ आगे से ध्यान में रखना ऐसा होने न पए और नंजाई कोटे में हतियार का कारोबर नहीं चलना चाहिए मेरे प्यारे सर नंजाई कोटे में मिठाई के दाम पर हतियार मिल जाते हैं ऐसा मैंने कहता लोग कहते हैं मैं हथियार सिर्फ उन्हें बेचता हूँ, जिने मैं अच्छी तरह से जानता हूँ. और सर, आपको आपके पसंद की हर चीज मिल जाएगी. आपको सरा अपना मुझ बंद कर. 9 mm Colt है, Italian made. Lightweight, metallic finish. और magazine capacity के बारे में पूछ ये ही मत. इतनी कीमती है कि market में available नहीं है. निशाना कभी चुकता नहीं है, सर. अगर चाहिए तो gift समझ के रख सकते हैं. मुझे खरीदने की कोशिश करो गे. तो यही बंदुख चलेगी. अप्पू, जब वो यहाँ आया था, तो उसके साथ केतने आदमी थे? भाईया, कैसा सवाल कर रहे हैं अप? अगर मैं चाहूँ, तो अभी पुलिस टेशन पहुचकर उसे उल्टा लटका कर मार डालूँगा. और इसमें वक्त नहीं लगेगा. ये देखिए. इलेक्शन होने वाले हैं, इसी लिए छोड़ दिया उसे. तो फिर वहाँ जाकर बोलना चाहिए न, चार भाड़े के टट्टू अपने पास रखके ये चोर पुलिस का खेल मेरे साथ नहीं खिलने का. वो अपना पाड़े किसी और के हाथ से धुलवना चाहता है क्या? अरे वो दोनों भाई ऐसे ही मुझसे आकर मिले. देखो कुछ बातें छुपा कर रखने में ही भलाई है. यही अकलमंदी है. ओ. अकलमंदी की बात कर रहा है. अपने बदन पर ओड़ने के लिए एक छोटा सा कबड़ा नहीं था तुम लोगों के पास. इतनी जल्दी भूल गया क्या? हा? विज्यानन्द, तुम्हें वहां से लेकर यहां तक पहुचाने के लिए मैंने क्या कुछ नहीं किया. एमपी या दाश्त कमजोर हो गई तुमाई. एकु. डॉक्टर, इसका बीपी बेकार में चेक कर रही हैं जाकर बच्चे को नहीं किया. तुम्हारे भाई के खिलाफ मैंने कभी कोई बात नहीं किया. लेकिन अभी जो यहां पर बैठा है वो मेरा बाप है. उसी इज़ट से बात किया करो. अरे, जस्ट मिस. जो हम माईस्क्रीम फैक्टरी में पावर सप्लाई देखे थे थे ना, वो एक गैस सिलिंडर के पावर के बराबर है. एक बड़े बंगले को उड़ाने के लिए एक गैस सिलिंडर काफी है. आप क्या बोलते हो? सर, आपके कॉर्टरेस में एक गैस सिलिंडर रहना, उसके उपर मैं एक एक स्पेरिमेंट करूँगा. अगले संड़े उसे निकाल कर रखिये, देख लूँगा. सर, सुन्दर्म ने फोन किया था. वहां रास्ते में डीवाईपी पाटी और एसीपी पाटी के बीच में जगड़ा हो गया है. उसने हालात समालने की कोशिश की, पर उससे कुछ हुआ नहीं. वो पूछ रहे कि आप जाएंगे वहाँ. ए, हटा, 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 रास्ता ठोड़ो. प्रवासन ने जन्हें पाटी से निकाल दिया था, उनसे मिलने के लिए कर रात को आया था. लगता है, इनके दिमाग में कोई प्लान है. जब मैंने जाकर पकड़ने की कुशिश की, तो मेरी बात भी नहीं सुने. प्यारे देशभक्त नाग्रेकों, जब एक बेगुना आदमी को दो गुंडे मिलकर मार रहे हो, तो गाँवाले खड़े होकर तमाशा देखें, ये गलत है. एक सिम्मेदाब नाग्रिक को कभी खड़े होकर तमाशा नहीं देखना चाहिए. आज जो किसी और के साथ हो रहा है, कल वो आपके साथ भी हो सकता है. तो क्या करेंगे? इधर पुलिस वालों की कोई जरूत नहीं है, बुला जिसको बुलाना है. अगर किसी भी वर्दी वाले ने याक कदम रखाना, तो उसके भी ऐसी यह आलत करूँगा, याद रखना. इस पे उमर का नाम लिखा है. उमर को उठाओ. इस लेटर में लिखा है, रसाक को उठाएंगे. इसमें भी लिखा है, रसाक को उठाओ. बीजु को उठाने लिखा है. अब इसने क्या गुनाह कर दिया? उमर को उठाओ. लिखा है उमर को उठाने की हिम्मत है क्या? उमर, बहुत बड़ा सिर्दर्द है सर. अगर तुमारे अंदर हिम्मत है, तो इन सब को छोड़कर अमरनाथ को उठाके दिखाओ. लिखने वाले का नाम जोर से पड़ो. एक लेटर पर भी किसी का नाम नहीं लिखा है, सर. जिन जिन को उठाना है, उनकी कमप्लीट डीटेल मुझे मिलने चाहिए. हमारे पास उनकी कोई डीटेल नहीं है. सर, वो डॉक्टर सहीबा इंतजार कर रही है, बच्चों को वेक्सिनेशन देने की बात कर रही थी. आप जरा उनसे मिल लेंगे क्या? ओ, ओके. सर, मैं संगीता हूँ, डॉक्टर संगीता, हैदराबाद से हूँ, अमरनाथ मेरे कजिन है, वो यहां पर नहीं आपाये तो उन्होंने कहा कि मैं आकर आपसे बात कर लूँ. मड़म, आप डरिया मत, जो भी है सर देख लेंगे. नंजन कोटे में आना ही आपकी गलती है सम. ये जो आप चोर और पुलीस का खेल खेल रहें न, अगर ये चलता रहा तो आप कहीं के नहीं रहेंगे. और आप के लिए अच्छा रहेगा अगर आप अमर के मामले में दखल अंदाजी ना करें. इस बात को आप अपने दिमाग में बिठा लीजे. यही कहने आई थे. एमपी विजे आनंद के एक लोथी बेटी. विदेश से पढ़िये, डॉक्टर है. यह एक हैद्राबाद के लड़के से प्यार करती थी. और वो दोनों बहुत क्लोज हैं. लेकिन एक दिन अचानक उसके प्रेमी का एक्सिडेंट हो गए. और एक्सिडेंट के बाद वो कोमा में चला गए. डॉक्टर ने कहा कि उसका बचना मुश्किल है. तो अमरनात ने उसके प्रेमी को उसके ही सामने मार डाला. और प्रेगनेंट हुई संगीता को यहां गाउ लेगराई. एड़ोकेट लक्षमन जो अध्यक्षपद निभा रहे थे, उनके जगे आप किसी और को चुर्ना होगा. अगर उस पत के लिए किसी और ने कोशिश की, तो उसका भी मनोहर जैसा ही हाल होगा. यहां लाओ, जब पार्टी के लोगों को पार्टी में विश्वास ही नहीं है, तो इलेक्षन से पहले AICP को अलग करने में ही भलाई है. तो फिर, सब लोग सर्व सहमती से किसी एक व्यक्ति को अध्यक्षपत के लिए चुनो, वही इलेक्षन लड़ेगा. पार्टी के चार-पार्ट नाकामयाब मेंबर्स में मैं भी हूँ. सिर्फ पांस साल पहले तक ही, हमारे पास जन्ता के विश्वास और सपोर्ट की ताकत थी. लेकिन अमारनाथ ने उन सब के बीच में डर पैदा कर दिया. उस बदनाम DBI पार्टी को खरीद लिया. सिर्फ इतना ही नहीं. इंद्रा स्टेट के हजारों परिवारों का नाम ये कहकर काट दिया कि वे दूसरे राजचके हैं. लेकिन जो लोग AICP पार्टी में शामिल थे, उनको हड़ाने की इमत नहीं कर पाए. और जब वो लोग गाह छोड़कर जा रहे थे तो उनसे हमदर्दी नहीं जताई. अगर हम ऐसा करते तो उन लोगों की शक्ती से हमारी पार्टी मजबूत होती. अब एलेक्शन तक इंतजार करना होगा. मज़ा और कुछ नहीं कहना. आप हमारे दर्शकों को क्या ये बता सकते हैं कि आखिर इस समस्या का आप लोगों की तरफ से कोई हल निकल भी सकता है या फिर नहीं? इंद्रा स्टेट में कोई भी नहीं था. अब वो ये पूरा स्टेट तो बेचने वाले हैं, ये सब कॉर्परेशन में चलने वाली एक शाजिश है. तमिल लोगों को वहां से हटा कर इन लोगों ने इस जगह को हड़ा पलिया है. सच तो दुनिया के सामने इस वत हमारे साथ नंजन कोटी के एम पी शिरे विजयन अंदन जी जुड़े हुए हैं. हेलो, शिरे विजयन अंदन जी आप सुन रहे हैं? हाँ, हाँ, मैं सुन रहा हूँ. अब सवाल पूछी. इलेक्शन अब काफी नजदीक आ चुके हैं. एक सीट के लिए कई सारे उमीदवार एक साथ खड़े हैं. अब ऐसे वक्त पर तो क्या डीवाई एसी दो भागों में बढ़ने वाला है? या फिर जो साथों से चलती आ रहे हैं प्रॉबलम इसी तरह इस साल भी यूँ ही चलती ही रहेगी या कोई सॉलुशन निकलेगा उसका? मिस्टर वेनू, आप जो सवाल पूछ रहे हैं, वो गालत है. आप कहें तो मैं न्यूस चैनल पर सुनाओं, आपकी पार्टी के कई सारे लोग इन क्रिमिनल एक्टिविटीज में सगलगें। आप कहें तो मैं उनके नाम भी सुना सकता हूँ, सुना दूँ? हलो? हलो? विजय अंदन जी कहां चले गए? हलो? तो मैं क्या करूँ? हर पार्टी के लोग अपने समर्थकों के साथ भाषन देने, इलेक्शन आने वाला है. अगर इन लोगों में मेरे दल को कमसोर करने के इतनी हिमत है, अगर मीडिया की याड में कुर्सी पर बैठ कर अपनी मनमानी करोगे, तो फिर हमें इसके बारे में स कारी में सलर्टी कर लोगो अपने इसके बारे म में इसके लोगों गटे जिए तो यजिवशन आने में इसके जो जगला है. अगर तो भाषन आने कुर्टी के अपनी करोदारा है. उमर तुम्हें सुम्वार को पुली स्टेशन आना होगा ऐसा ही नहीं बुलाया है तुम्हें सुम्वार को पुली स्टेशन आना ही होगा यहीं तुम्हारे लिए बैतर होगा आउंगा ना वह इसे भी उस नए इंस्पेक्टर से अब तक मुलाकात नहीं होई आके मिलता हूं अच्छा इसे घर में सब ठीक ठाकिया ना आप से कुछ कहना था मैं बचपन से इंजीनियर बरना चाहता था लेकिन मेरे पापा ने मुझे अपनी तरह एक पोलिस वाला बना दिया यह उनका सपना था अरे यह क्या सिलिंडर है आग लग गई तो यह लेजे फिर भी मैंने ट्रेनिंग के साथ बीटे कंप्लीट किया इस बीच में उनका स्वर्गवास हो गया तब से में ड्यूडी जॉइंट करके अपनी दादी की साथ रहता हूं यह जो स्मेल है यह वाकई गैस का है या तुम्हारे पेट की गैस है सर सर यह रेगुलेटर काम तो कर रहा है ना अजकल खाना पीना टाइम पीनी हो लेकर रहा है बिल्चु जरा वो रेगुलेटरी चेक करना ओके अरे सर हमारे पास त्रिफ 10 सेकंड बचाए सर अब 9 सेकंड शालो फागो अले का भाग रहा हु फागो चलने अने रहो फोब इनले सर लेडीज होस्टल के बगल में घर किराय से देना है अहां सर आपको किराय के घर की तलाश थी ना लेडीज होस्टल के बगल में एक घर खाली है जो पिछली कुछ समझ आपके क्वाटर से धमाकें की आवाज आई थी तुमसे कलाने के लिए का था ना वो क्या ना सर मुझे लोगों को इंतजार कराना बहुत पसंद है मुझे भी अगर हमारा साथ दोगे तो ही तुम चैन से ची सकते हो आज तक मुझसे किसी ने ऐसे साथ देने की बात नहीं की चलो आओ आगे से मैं तुम्हें किसी नेता के साथ नहीं देखना चाहता और उसी तरह एक भी नेता तुमारे खातिर मुझे नहीं मिलना चाहिए दोनों में से चाहिए जो भी होगा उसका नुकसान तुम्हें ही सहना पड़ेगा अरे उमार कोई अच्छा घर किराइपर हो तो बताना जड़ा देखना है गाड़े निकाल नमक वगेरा ठीक है ना स्टेशन जाने की बात से ही गोविंद अडर जाता था एक दिन मैंने पूछा कि गोविंद आज तुम पुलिस स्टेशन कैसे जा रहे हो पता है उसने क्या जवाब दिया कि सर वहाँ पर है वैसे सर आप यहाँ है तो क्या वो स्टेशन नहीं जाएगा रुक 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 सुबह नहाया था क्या पारवाती जी मैंने सुबह नहा लिया था सर मामला इतना मामूली नहीं है जिन जिन गुंडो को हमने बुलाया वो सब पुलिस स्टेशन में और हम टाइम पर नहीं पहुचे तो गड़बड हो सकती है इसलिए हमें जल्दी निकलना चाहिए पाया वो देको आया कुटम भाई दो चाहे लाना सुंदर चाहे लेकर आओ आपको जाने में तकलीफ है गया नहीं सर यहां का एक्शन भिस नहीं करना चाहता वो सब मैं देख लूँगा यहां सब बाते ही तो होंगी तुम जाकर आओ अहां ठीक है जाता हूं वहां पर जो आदमी खड़ा है ना जिसके बाल बहुत लंबे हैं वो लंबे बालवा ना उसका नाम रजाक है बैंगलूर कर रहने वाला है हम जो भी कहेंगे वो करेगा दस सालों से इस आदमे के साथ कौन कौन है पांच सालों से एक साल से जो पीछे छुप रहा है वो जरा सामने आओ तुम कितने सालों से इनके साथ रहते हो बारह सालों है सर यह बात में इतनी देर से पूछ रहा था साथ सौरी कुटों भाई क्या बाते अबू तुम्हे उस पर ध्यान नहीं दिया ता गया अबू के हाथ नहीं लगा इस वज़े से मैंने उसे पूछा नहीं तुमने यह उसे अपने साथ रखके बचाया था ना सच सच बोलो इतने आदमी खड़े करना यह कोई अकलमंदी नहीं है बहुत गहराई से सोचना पड़ता है और वो गहराई तुम्हारे पास नहीं है उस दिन सिग्नल पर मारे जाने वले जैस का भाई कौन है मैं हू सर और जो मार्केट में मरा था उसका बड़ा भाई कौन है मैं लिस्ट और भी लंबी है तुम्हारे दोस्त को जिसने मारा है वो इस भीड में और तुम्हारे दोस्तों ने मिलकर जिन लोगों को मारा है वो इस भीड में ये खून खरबा कभी खत्म नहीं होगा और इनके घर में जो बच्चे पैदा होते हैं वो भी इसी काम के लिए पैदा होते हैं तुम्हारे घर में कौन पैदा होता है यहां आज के बाद बच्चों को पोलियोडोस दिलाने के लिए भी कोई घर के बार कदम नहीं रखेगा अगर यह इस घोटाले में दुबारा दिखा तो उसकी बजाए तू पिट जाएगा अज़र देख इतना काफी है या और करूँ एक काम कर तूँ या के कर ले आज कल तुछ जादा नकरा दिखा रहा है क्यों रिए एक काम की बाद करूँ तो तुझे लगता एक में ना खनי दिखा रहा है एक पंख तो थीक से सैट न ही हो रहा है तू मुझे ज्यादा मत सिखा मुझे पता है मुझे क्या करना है तू तेरा देख मैं देख लूँगा लेकिन तू यहीं पर बैठा रहे क्या है चिरक狗 तू अपने आपको बहुत-बड़ा चुप समझ्थ संस्ता है अगर जो डूबारा मेरे बारे में कुछ प्रबे तो में तेरा मुह तोड़ दूगा अच्छा मुह तोड़ेसे हैं इमत्रस ठीका हो तो क्या हुआ इस खिर ग़्या टतो ओ, सर आगए अरे, सर आगे उम्मर, यह दिखाएगी, तो तेरे सारे काम हो जाएगी, कोई टेंशन नहीं ले बेटा, अच्छे से बढ़ाए करना है पिता जी हाँ, अब्दुल्ला सर आगए आओ सर, बैठो मैं बस आपकी बेटी को जिंदगी के बारे में बता रहा था बहुत होश्यार है आप बैठे ना सर सच्छी में मान गया सर, इंस्पेक्टर बोले तो ऐसा ही होना चाहिए उस वक में थोड़ा डर गया था, लेकिन आपकी टेंशन ज्याद थी वह आज नहीं तो कल चला जाएगा, लेकिन आप और मैं यहीं रहने वाले हैं ना खेर छोड़ो अब दुल्ला, मेरे खातेर अपने सर से बात करो, उसे समझाओ कि यहां ऐसा नहीं चलता यहां कोई किसी के काम में टांग नहीं याडाता मैं आपके काम में याडाता, आप मेरे में याडाते, परना टांग कट जाती है दिदी इसकी क्या जरूरत थी अचाहे बहुत अच्छी है जैसे मैं यहां आया वैसे ही, बीजू सर के घर, कुटूम सर के घर, और गोविन सर के घर में जाओंगा और उन्हें भी समझाने की कोशिश करोंगा आगे तो आप लोग जाने, आप लोगों की किस्मत चलता हूं सर यहां क्यो चलता हुत क्यों गोविन सार गोविन सार गोविन सार बाई घंटी बजाओ अरे ये सीडियों से नीचे उत्रो हाँ अब ऐसे मत घुरो यहीं गोविन का कार नामा छिपा है जाकर गोविन से कवो कि उमर भाई मिलने आए ओ तो तुम ही उमर भाई आधी रात को अकेले घूम रहे हो तुम्हारे घर वाले तुम्हें मना नहीं करते मेरा गोविन और उसके सर तुम्हारे ही घर पर गए हैं जाकर उन्हें वापस भेजो जल्दी जाओ अब्दुल्ला स्टॉप अब्दुल्ला स्टॉप बहुत अच्छा है हुँँँँट् जोश्छी भाई है हुँँँँट्व नहीं लगता है भी जब्दुल्कूल नहीं लगता है अगर बंदूग चली तो बंदूग चलेगी तो भी अरे उमर अरे अरे आब एक रजीया ज़रा उमर को चाय या कॉफी पीने के लिए ला कर देना अल्ला बातों बातों में मैं भूली गई कि तुम्हें चाय भी लानी है अब भी लाती हूँ उमर बैठो यार रजीया मुझसे पूझ रही दी कि नंजाई कोटी का क्या हाल है नंजाई कोटी मेरा दुड़ी है यार रहने के लिए घर नहीं है साथ देने ओले वीवी बच्चे नहीं है लेकिन तेरे बारे में सोच के अफसूस हो रहा है के तेरे साथी इस बात को जानकर बहार बताएंगे तो तेरे दिल पे क्या गुज़रेगी इसलिए बता रहा हूँ आगे से कुछ पूछना है या सवाल करना है तो मुझसे परसनली मिलकर करना जिस गर में औरते रहती हों वहां खुसकर टाइम पास करना यह अच्छी बात नहीं है गंदी आदत है यह आप जूस तो बहुत अच्छा बनाती है चलता हो में अगे चलो रहे तो फेर अब तुम्हे अकल आ जाएगी तुमको देखा तो यह खायालाया आइ अगे बात है बैटो ने गुंडा करती छोडुदी क्या प्रीट शूरुदी और इनी शुक्त में। भूरुक हो है वा यह आदू करती आप जोरे तो प्रीचाना के जोड़ा गुंडा गर्दी हम भूल गए हैं सर आप तो हम लोग ठेले चलाते हैं डियोपी और AICP दोनों पार्टियों के बीच में गटबंदन होगा ऐसी ख़बर मिली है करनाटक के साथ और तेलंगाना स्टेट की पार्टि के साथ मिलकर डियोपी गटबंदन करके सिलेक्शन में केंद्र इलेक्शन का सामना करेंगे ऐसा लोगों का कहना है ऐसा बाप जी के अध्यक्ष के लोगों का कहना भी है तिलंगाना बाब जी अध्यक्ष को MP स्वामी और DOP पार्टी दलका MP विजयानन्द उट के साथ डॉक्टर संगीता डीस्टी दलके अध्यक्ष है अपने लोगों को सीट मिलनी ता है लाल जंडा जीता तो राजसभा हारा जंडा जीता तो लोकसभा तो यह मंत्री सभा क्या होता है यह राजनीती का खेल है हमारा अगला टार्गेट दिल्ली है बाई कुछ समझा ठीक है मैं बताता हूं कौन सा पुलिस वाला था वो उसके पुलिस स्टेशन पहुंचने से पहले तक तुम लोग गिल्ली डंडा खेल रहे थे उन लोगों से कैसे निपटना है ये बात समझानी पड़ेगी क्या बात वो नहीं है सर वो पुलिस वाला बहुत गरम खुपड़ी का है कि उमर फिलाल मुझे छोटे लोगों के बारे में सुनने का टाइम नहीं है वो जो कोई भी हो इलेक्शन होने तक उन सब को अपने काबू में रखो खा के जाना भोग लगी होगी हुआ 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 है सर मैं जाकर डॉक्टर से मिलकर आता हूँ सर डॉक्टर के कहने के मुताबिक अब्दुल्ला का दायना पैर ओपरेट करना पड़ेगा सुन्दर का सर वो अभी बॉड में सर वो अभी वो मर था सर रास्ते में लोटते समय ये सब हुआ असल में वो आपको ढून रहा था अचानक पीछे से हमला कर दिया वो आपको अब्सुल्ड़ में सर वो आपको अब्सुल्ड़ सर, लगता है वो हतियार लेकर चले गए कुछ भी ले जाने दो, आपने पस तो समय है न? ज्यादा आदमी नहीं मिले क्या है यहाँ क्यों आया है पीट में चमका गए थी डॉक्टर ने कहाई कि अच्छे से मालिश होगी तो यह ठीक होगा देख इस नंजय कोटे में जो भी आया है कभी कामियाब नहीं हुआ अगर हुआ भी तो यहां से बाहर नहीं जा सका अगर तुम्हें ऐसा लगता है कि मैंने कामियाब भी हासिल की है तो इसका मतलब वो पुराना नंजय कोटे नहीं रहा हाँ झाल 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 झा प्राइब। उस दिन पुलिस टेशन में जो तुने किया उस बात को मैं भूला तक नहीं था और उस पर तुम मेरे घर में घुसाया तुझे पता नहीं तुने किस से पंगा लिया है ए वेंकाट खतम कर देजे झाय रखचार किस से तुना… यार कि मीजकाओा कि अ घुएगगगा कि उखब जुएगगगगगगmaking यह थाएगगगा दो से जुएगगगगगगभगगगगगगगपगगर इसे कर 크리 ठाकोई। औठो और काट डालो एसे enroll अगार वो पुल पुल पुर वो भुठ वाव कि यहार आपक झापफ मुझ अपको एस अपके लुर जा आपको आफ अपको पसे भी चाई कि अ, घाइर कि यहार इए जाई तो अपको उकी जए जाई कि दो भीस, तो आप हने पको कि अचे जए जूँ़र अर भुझ ठाओ दुखिया अर टूज लग अर्थ कर दो कर दो कि अन्ग कर दो maidो… कर दो कर दो कल दो अजाएएएए लगाएएए जयाएए अजाएएएए बिजू सर सामान लेके आ गया तो अब क्या करें अमार का दाया पहर निकाल दो और अबदुल्ला जब अपनी आख खोले तो दुनिया ना देखे सर हमें इसका किराया तो देना ही पड़ेगा और सबूत मिटाने के लिए इसे किसी तालाव या नदी में फेकना होगा तो फिर उसका दूसरा पेर भी काट दू क्या कि अधिया दूसरा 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 नजय कोटे से कई लोगों को माल कर भगा दिया गया उनके वापस आने से भी नहीं बनेगा ये नजय कोटे अमानाथ और अब्बू सब को जोपड़ पटी में भेज देंगे उपोजिशन पार्टी के हो इसलिए उन पर रैम दिखा रहे हो गया उन बातों की मदद लेकर अगर किसी तरह की गंदी पॉलिटिक्स करने की कोशिश करोगे तो मैं उनका साथ नहीं दूँगा और तुम जिन लोगों की बात कर रहे हो वो सारे हाथ पर हाथ धरी खड़े थे जब उन लोगों को भगाया गया था मेरी भावनाओं को उक्साओगे तो पहले उनको मारूंगा सर ये पार्टी की बात नहीं है मैं पार्टी से अलग हो चुका हूँ वैसे भी नंजे कोटे में रहने वाले सही हैं क्या वो भी तो गलत है सर मेरे साथ आम लोग खड़े हुए पार्टी की लोग नहीं सबकी ख्वाहशे की जो गए हैं उन्हें वापस आना चाहिए उन्ही के कहने पर मैं ये काम कर रहा हूँ और इसमें मुझे आपकी मदद चाहिए आपका वक्त बरबाद नहीं करना चाहता मुझे लगा था कि आप हमारा साथ देंगे एक बार चल कर वो जोपर पट्टी देखिए आपने जो भी कहा मैंने सुना अब मैं जो कहूंगा वो सुनिये नंजय कोटे में अभी भी सबका घर है तुम्हारा जो भी नुक्सान हुआ है संपत्ती, सामान और धर्ती उन सब के निशान महाँ पर मौजूद है तुम्हारी पहचान नहीं खोनी चाहिए यक्ता नंजय कोटे में वापसी तक ही नहीं रहेगी उम्मीद करता हूँ कि आगे भी बनी रहेगी जो लोग पाटी छोड़कर आए हैं वो भी नंजय कोटे के ही लोग है अजय, बाबू, प्रसन्ना, दीपू, वहिदा टीचर और इनुमेडम आज तक किसी भी अकबार और टीवी के लोग आकर हमसे नहीं मिले हैं अमरनाथ की डर की वज़ा से ऐसे में जब लोग वहाँ जाएंगे तो अमरनाथ ये देखकर चुप रहेगा क्या? नंजय कोटे में वापिस आने का दिल तो करता है लेकिन हम लोग जैसे सोचने वैसे होने वाला नहीं है यहाँ जितने भी लोग हैं उनको डर अमरनाथ से ही है वो बहुत खतरनाख है तुम्हारे अंदर जिस चीज का डर बैठा हुआ है पहले उस डर को निकालना होगा और उसे बाहर निकालने के लिए आपको वहाँ अंदर जाना ही होगा तेरी तुम्हारे अपू बाई इससे ज्यादा परदाश्ट ने होगा अपू बाई उस पुलिस वाले ने मेरा पीछा किया और रास्ते में ही मुझे गाड़ी से उतार दिया बीच रास्ते पर मुझे बहुत मारा और उस S.I. ने मुझे पैसे भी ले लिये मैं अकेला आदमी क्या कर सकता था अपू भाई ये जो सूरज है न ये तमीलियन लोगों से मिल गया है खबर मिलते ही उस पर शक होने लगा था अब वो कैश नहीं मिलने वाला ज्यादा सोचो मत मैं उसे दिन उससे डिल करने वाला था लेकिन आपने मुझे रोक दिया आपकी वज़े से मैं रोक गया वरना उस दिन उसके हाथ पैर तोड़ देता हमारे आदमी लोगों की सोच बदल के रख देंगे और इसलिए मैं बोलता हूँ क्या बोलता हूँ? ये कैश हैंडल करने का काम मैं नहीं करने वाला ये मेरे बस की बात नहीं है नहीं तो ऐसा ही बिचारा मारा जाएगा बहुत हिम्मत वाला आदमी है वो वो हिम्मत वाला है इसलिए मुझे पुलिस टेशन बुला पाया यहां बड़ी बड़ी बाते कर रहा है वहां पुलिस स्टेशन में क्या सांप सूंग गया था तुझे भौकने वाला कुटा कभी कोड़ता नहीं है जितना भी रकम गया है वो इस पूरे गाहँ वालों को खरीदने के लिए काफी था जानते हो इस इलाके में जो भी रहता है वो डिवाई पार्टी के प्रती जो इज़त है उसकी वज़ा से नहीं बलकि एक डर की वज़ा से है और उस डर का नाम है वान एन ओल्ली अमरनाथ गणपती बप्पा एमपी बनने का चांस था वो भी निकल गया अब तो नंजय कोटे की कुछ जगा को बेच कर मैं हैद्राबाद जाकर अपनी जिन्दगी को समार लोगी इस पर भरोसा करने से कुछ नहीं होने वाला अब क्या हो गया? इतना कुछ तुमें दिया वो काफी नहीं है? औरत पर गुस्सा करो तो शाप लगता है ये बात कभी नहीं सुनी किया? नहीं कैसे सुनी होगी? ये सब अनुभव से पता चलता है तुम यही गाड़ी में आराम करो मैं काम निप्टा कर आता हूँ ये तो लडाई की शुरौाश है हम पर दबा दोनाने की कोशिश मत करना हमी ने तुम्हें उचाई पर पुँचाया है हमें दबा कर रखने की कोशिश मत करना हमर्णाद कान खोल कर सुन 들어 हमी ने तुम्हें इतनी हिस्ытती है ये सब एक चाल है अमनाज यह सारी चाल है तुमारे शाल है गाओ वालों को हटाने का काम रोको यह जंग से पहले का शोला है तुम हमें दबा कर नहीं रख सकते वा, क्या बात है आज तुमने मेरे इतनी तारिफ की है जितनी मैंने कभी नहीं सुनी तुम्हारे बोलने के पीछे किस की ताकत है मुझे यही जानना था अब तो ये वक्त ही बताएगा कि किस की ताकत में दम है प्रवचन चालो रखो अब भाई से बात करें क्या वो खर्चे के लिए पैसा देंगे हमें बाई से जितना पैसा मांगें उतना देंगे कंफा में तो टेंशन मतले अरे बोला ना साव टक्का कॉलेज के फंक्शन में कितना पैसा खर्च होगा हम भी जानते हैं वो जितना मांग रहे हैं उससे आधा देखार वो जगा अपने नाम कर लेंगे अच्छा वो रजाक कहा मिलेगा बैंगलूर में बात क्या है नए कुछ नहीं रिजल्ट का कोई टेंचन मतलो मां सब सही होगा बूल रहा हो ना तो गाड़ी में जा में आता हूं चलो बैट अंटर बैट भाई मैं आगे बैट रहेंगा ये लो सर कुटन आपको हमरा इस तरह से यहां बूलाना जबरदस्ती तो नहीं लगी न नहीं तो आप मुझे यह बताओ कि इस वक्त पुलिस टेशन में कौन रहता है वैसे यह सारा प्लान बनाने से पहले मैंने किस से बात किय थी आप से यह की थी ना तो मुझे बताओ कि पुलिस टेशन में मेरे अलव आप अकेले बैठेंगे क्या चलो जवाब दो जल्दी वो तो ठीक है लेकिन मुझे लगता है कुछ खत्रा है नमस्ते सर पैसे के लिए नहीं दूसरे काम के लिए आया आपको कैसे पता तुम्हारा चेहरा सब बता रहा है वो अमरनाथ ने नहीं अप्पु ने मारा है सर वो डीवाईपी का ध्यक्ष है न इसलिए वैसे क्या आप पूरी बात जानते हैं सर अरे मैं उसी के बरे में सोच रहा था हाँ मैं भी बही सोच रहा था मानना पड़ेगा जैसे ही आपने बात का पता लगा लिया वहां से हट गए चाहे कुछ भी हो डर तो डर ही होता है किसका डर है आप मजाग कर रहे हैं क्या जो लोग आप लोगों को मारने के लिए आये थे आप लोग उनका मुकाबला नहीं कर पाए इसलिए यह चिप कर बैठें मतलब उन गुंडों के बारे में उस आग के बारे में पेट्रोल वाली आप लोगों को पता नहीं है आप लोग नंजन कोटे में हैं पता नहीं है सवामती चाहता है तो सारी बाते सच सच बता दे अब अनाथ सर के कहने पर पुली स्टेशन में गुंडे लोग आपको खतम करने के लिए पेट्रोल बम लेकर गये हुए है यह क्या सर चलिए सर पुली स्टेशन चलते हैं नहीं जाना है शराब पिने के बाहने आया हो पर आपका मजाग उड़ाने नहीं आप लोगों को सच्चाई बता कर कोई फायदा नहीं है कुटान सर मुझे मत रोकिये मैं पुली स्टेशन जा रहा हूं इस उमर में स्टेशन पे सोना ठीक रहे हैं कंट्रोल तुम अपनी दादी के गोद में सो जाओ मुझे बहुत काम करना है चल बाजवाट अखरी प्लान क्या है सर अब बिजू अपना हनुमान का रूप लिखा अब यह पागल हो गया क्या अपने को पुली स्टेशन उड़ाने का है इस गाड़ी को नहीं हलो हां मां हम लोग ग्रूप स्टेडी कर रहे हैं ग्रूप स्टेडी ओके एक कट करना कट करना कब से बज़ रहे हैं सुनो भाई यहाँ पर कुट्टे हैं क्या नहीं दैनसोर चाहिए क्या मैं यह लेए सकता हूं संत्रा किस बहुत देर हो यहां क्या कर रहे है पर सर फोन कर दे यार सर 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 समझ लाई सथ यह मां क्यों इतना फोन कर रही है यह चुप रहे है हेलो क्या नामें तेरा रोजी का कपड़ा खीच कर उसके बाल पकड़कर उसको रोलाने के लिए मैं यहां नहीं आया हूं अगर मैंने यहां पर अपना बरताव दिखाया तो उसका असर तुम पर पड़ेगा अरे यार तुझ वेकर काड़ी भगा उस आगे वाली काड़ी को रोक अठीक करना क्या कर रहा है अरे भाई ऐसे क्या बात हो गई जल्दी चला ओदेखो काड़ी को रोकने का अपने को बाई मेरे घर से भी कॉल आ रहा है अरे भगाना गाड़ी अरे बेटा कहा हो तुम आखर तुमने ये क्या कर दिया हेलो बेटा क्या प्राब्लम है अरे यार पिता जी अरे दस आत्मी को साथ है अरे दस आत्मी को साथ लेकर पूरे गाओं में फ्लेक्स लगाने के लिए कहा था कि नहीं ओफिस के बाहर सिगनल के कोने कोने पर अपने दल की जो पोस्ट है जहां कई भी उसे वहां रखो और सोमू, उस दिवार पे अपना फ्लेक्स क्यों नहीं लगा अभी तक? लगा दूँगा. कब लगाएगा? मरने के बाद? जो भी बाते हो रही हैं, उन बातों को सुनने के बादी मैं सीधा यहाँ आया. हर जगह के बिखरे हुए लोग एक साथ खड़े हैं. उन लोगों को यहाँ आने की क्या ज़रूद थी? उस सिंद्रा स्टेट के मामले में कोई भी बात आगे नहीं बढ़ी. बहुत बड़े इंजीनियर समझता है, वो कब किस वक्त आएगा पता नहीं. एक बात तो तैय है, तमीलियन लोगों का यहाँ आने का एक मकसद है. वो इलेक्शन में जरूर गड़बड़ी करेंगे, यह मैं जानता हूँ. यहाँ के जो तमील लोग हैं, एक जमाने में हमारे घर पर खाना खाने आते थे. वो हमारा एहसान मानेंगे, हमारे लिए कुछ भी करने को तैयार हो जाएंगे. लेकिन बात यह नहीं है, अगर इनके साथ कुछ तेलंगाना और कुछ कंणर लोग मिल गए होंगे, तो इसके चिंता मत कीजिए. वो हमारे शादी ब्याह में भी आते हैं, उनके साथ दील मैं कर लूँगा. लेकिन अगर मेरी नजर से दो-चार लोग बच जाएंगे, तो आप लोग शामिल हो जाएगा, क्योंकि कभी भी उन लोगों के पास आप लोगों को जाने का मौका… कल कुछ लोग मरने के लिए आ रहे हैं, सब तैयार हो जाओ, मुझे ना सुनना पसंद नहीं। सर, चलिए। चलिए। सर जिस ऑफिसर ने स्यूसाइट क्या था उसके भीवी और बच्ची ने यवा कि अधर रहता थाका घुझा को अधिश्त विप्तर्स समय करना था यहुँ तुम ज़ा आस पाशिक करना नहीं प्रॉब्लम को निया। कर दो हमां वानिय। आदाओा आदाओा कोई दाओा कोई दाओा आदाओा घट यह जाओा अजब दो खाओा झाल यह जब खाओा यह जदाओा वह प्ट वग अग अग। कर दो एख मैं आ एख ए ए ए ए ए ए एए है ए ए एको पूँ ए ए ए ए ह ह् ए हक कर दो ए ह ह है हुट है व्ट है और खर्ड़ करका करा है और खर के लservice है वहत étant को लुट है वह प्युट है वाप यह बड़ येन है कार्णालो एसे! कार्णालो एसे! दूर्ण पिर से सत्ता में आई तो मरनात का त्याचार बढ़ जाएगा नई पीड़ी भी साथ देगी सब कुछ बदल जाएगा अब्दॉल दस बिस साल पहले एक लड़के ने ये सोचा भी नहीं होगा कि उसके जिन्देगी असी नरख बन जाएगी दो पार्टी के लोगों ने मिलकर हमारे पूरे गाउं में डाकर डालकर सब कुछ ले लिया उस हाथसे के बाद सब लोग डर गए थे और एक वक्त ऐसा आया था कि वो खून खरबा करने वालों का सरवनाश करने के लिए उस लड़के ने अपने आपको तयार किया बारा साल के लड़के ने दिल में ठान लिया उसको कानून के बरे में कुछ पता नहीं था कानून के खिलाफ लड़ने की उसने ठान लिथी लेकिन कानून ने उस दिन उसको सजा दे कर अपनाने की कोशिश भी कि थी लेकिन वक्त गुजर रहा था और उसके सीने की आग बुच नहीं रही थी वो अब भी उसी आप में चल रहा है नहीं उसी आप में चल रहा है जिनको आपने मार कर भागाया था उनका अगले हपते वापस लोटने का प्लान है उनके स्वागत के लिए हम गाओं वाले खटे हुए हैं जोपर पट्टी में वो लोग नर्व की जिन्दगी जी रहे हैं जब वो लोट कर आएं तो उन्हें नंजय कोटे में चैन से जीने दे और देश के हर नागरेक को देश में कहीं भी जाका रहने का पूरा हक है जब ही ओपोजिशन पार्टी वाले आकर मुझसे रिक्वेस्ट कर दें तो मुझे बहुत मसा आता है लेकिन तुम्हारे रिक्वेस्ट में मज़ा नी आ है नंजय कोटे में आजादी से घुमने वाल जोपड़ पट्टी वालों को तुम लोग पनाह देने की कोशिश कर रहे हैं, मत करो, मेरी ताकत को अगर कोई कमजोर करने की कोशिश करता है, तो मैं उसे बख्षता नहीं, इसलिए उस ऑफिसर को कहो कि मेरे घुटनों पर गिर कर, रिक्वेस्ट करें, तब मैं कुछ सोचू जब आओवाया है, तो मैं की वोड़का नहींड़ करता है! इसके बारे में आपका क्या विचार है जो मरने जा रहा हो उसके खिलाफ कोई आफ़त की बात कहे तो उसे जान से मार देने के बराबर है को तो कि बास तक राफ को देने के बात कि भाल से जाफ कि अवार है जाफ कि अवार में आपका कि बात है तो दो आज का दिन गरीबों का खून चूसने वाले जानवरों को मारने का दिन है यह जहास का एक बहुत बड़ा दिन है आप लोगों ने जो सफर शुरू किया था उसकी मंजिल करीब आ गई है आप लोग अगर सौ साल बाद भी लोटकर नंजय कोटे में आएंगे तब भी आपको वही पुराना सम्मान मिलना चाहिए आज आप जो एक कदम आगे बढ़ाएंगे तो वो आपकी कई पीडियों तक काम आएगा इस एक छोटे से कदम में आपकी कई पीडियों की भलाई छुपी होई है अत्याचार के खिलाफ और हंकार के खिलाफ दबाव बनाने वालों के खिलाफ ये जंग जो आज शुरू हो रही है उसे इतिहास में दर्च किया जाएगा जिन्दा है इतना काफी है और ज्यादा की उमीद मत रखना अपर बाणियों कि अनुप से कि अपती है हुआ लो मैं ुरू जो हुआ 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 है हमें जिसका इंतजार था वो दिन कल है हम जब आगे बढ़कर एंकार से भरे हुए अत्याचारियों का सामना करते हैं तो आंस वो के लिए कोई जगह नहीं होती हम अगर डटे रहे तो चाहे कानून ही क्यों ना बदलना पड़े हमें न हुआ है हम पर दभा गृणने की कोशिश मत करना है हमें ने तुम्हें उचाय पर पुरुचाया थैं हमें दभा के रखने की कोशिश मत करना थैं albums ओनाद ऐसे कांपो कर समतो अमीमेर तुमेरे तिस जखी है ये सब एक चाल है आवप्ते ये सारी चाल है समत deploy सिख ठस्द्षम सबसे सबसे सेरी कि आपको की जगह पर अप्की breakout तोपी Skype का संगीत आ रही है, क्या? सबस्क्राइब एक प्रेस और बतादेगी उसा कि आप लोग देख सकते हैं दैश्यत आपकुछ साथ आपके वाया नहीं जा रही है तो उसे लोगने के बुलिस क्या कर रही है यही हमें देखना होगा सुनो, प्रेस कॉन्फरेंस बुला है, तैयार हो जाओ ये तमिलियन लोग यहां लौट कर वापस नहीं आने चाहिए बी-एश-जेडी का विश्वास दिलाना होगा, समझें कि नहीं? हमें दूर से देखते ही छिप जाने वाले और पास आकर सलाह देने वाले हमेशा वफादार रहें तो मुझे अच्छा लगता है ये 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 य इने आपे लित्वा कर ते का ते का उता सबस्क्ट से वेल did सर, और्डी को अभी अभी पैक किया है, वो लेकर आ रहे है कि अभी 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 वो लेखा है मैं बीजू ऐसा ही सर ने आप से कुछ बात करने के लिए भीजा है डॉक्टर आप MP बनने का सपना लेकर इस नंजाई कोटे में मत रहो आप ऐसे खड़े रहेंगे तो इसका अंजाम बहुत बुरा होगा सर के बारे में तो तुम जानती हो इसलिए प्यार से समझा रहो चोप चाप यांसे चली जाओ डॉक्टर बाकी तो इस नंजाई कोटे को छोड़कर तिलंगाना कैसे जाना है पता ही होगा याद रखना हर पल तुम्हारे ओपर हमारी नजर है इस बात को याद रखना चलता हूँ बेटी अमरनाथ के दबाव के वज़े से मैंने अप्पू को समर्थन दिया मुझे इसमें ज्यादा दिल्चस्पी नहीं थी वैसे जब प्रेस कॉन्फरेंस होगी तो अप्पू के मामले में दुख जताते हुए थोड़ा आसो बाहा लेंगे और क्या कि डी वाई एसपी पार्टी का नए अभ्यार्थी कौन होगा बताएंगे हमें बताओ उन्य डी वाई पी पार्टी की नई अध्यक्ष मैं नहीं हूँ मैं तो अपना खुद का कारूबार सम्हालने जा रही हूं थैंक्यू कि चाची डरो मत मैं हूँ है सेंदिल दादी को बोलना है असने के लिए बोलना यह पुलिस वालोंने कुछ तंग किया गया मुझे बताओ ना मैं इनको देख लूंगा चाची डरो मत मैं हूँ हम में से कोई भी पार्टी छोड़ कर नहीं जाएगा हम सब लोग पूरी तरह से एक जुठ है उन्होंने जो काम अधूरा चोड़ाया उसे हमें पूरा करना है इसके लिए वक्त बरबाद नहीं करना चाहिए दादा जी हम लोग निकले क्या यहाँ वहाँ जो भी लोग है वो हमें जीने नहीं देंगे यह देखकर हम गाउं से दूर जाकर बस गए लेकिन अब जब हम वापस अपने घर लोट कर जाना चाहते हैं तो हमारी कोई सुनवाई नहीं है तुम लोगों को कंदूर करनी की उन लोगों की साधिश है ऐसा नहीं होना चाहिए अब वो इस्तिती पूरी तरह बदलने वाली है अमरनाच चाहे जितनी कोशिच कर ले आप लोग इस गाउं में लोट कर आएंगे ही तुम लोगों ने उक्सारे लिया है आप रुकिये मैं बात करता हूं सार हमारी ओफिस में मीटिंग चल रही है इन लोगों के बारे में आप फिकर मत करो आप अपनी ड्यूटी ठीक से कीजिए तो अमरनाथ के डर से तुम लोग यहां पर पहुंच गए हो यहीं करोगे कब तक भगते रहोगे आप लोग देश में कहीं पर भी रहो लेकिन इसके जैसे नेता लोग आप लोगों के इर्दगिर घूनते ही रहेंगे तब क्या करोगे आप लोग धर्ती चीर कर उसके अनिता, यह अकिलापन और इतना भयानक दर्द तुम से भी ज्यादा हम लोगों ने महसूस किया है और उसे मैं अच्छे से जानता हूँ तुम लोगों को किसे भी हाल में नंजाई कोटे जाना ही होगा और कोई दूसरा रास्ता नहीं है हमें रास्ता दिखाने वाला इस दुनिया से जा चुका है अब तुम हमें नंजाई कोटे जाकर फिर से जिन्दगी सवारने के लिए के लिए कह रहे हो मैं जानती हूँ तुम हमारी भलाई जाते हो इतने साल हो गए है लेकिन आज भी हम अमरनाथ के डर के साय में जी रहे हैं नंजाई कोटे अब भी अमरनाथ के काबू में है जिसने हमारी भलाई का सपना देखा वो आज इस दुनिया में नहीं आपके लिए मामूली बात होगी पर हमारे लिए नहीं वो चाहता है ना कि मैं उसके पैर पकड़ के गड़गड़ा हूँ ठीक है मैं चाहता हूँ हाँ हाँ जो अमारे भी जो हुआ हैं जो एंग सब्सक्राइब प्रेस्टो नहीं है कि औा पर्धी निं कि रिर्वाना करा में कि रिलेट उसते वी है कि रिल ना ही? क्रुदी फ्राव चाये झाल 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 कि भादत हैं कि इस दूराई हैं दूछ कि विशों आया है एंध psychologists दो बं잡 our झाई नुक टूछ है उनका कि तूछ हैं विए नुक झाज जूड़ाई विएी हैं टूछ झाल झाल मेरा और नंजन कोटे का बस एक ही स्वभाव है, जो इस धर्ती पर गिरते ही विशाल पेड़ बन जाता है, तुम बस एक बौधे हो और मैं एक विशाल पेड़ हूँ, ना ही नंजन कोटे बदला और ना ही मैं मत बस एक बढ़ना तुम एक विशाल से ना ही जाता है, एक बस एक बादूश उन एक बादा़ है, अहांन को प्रयाार है, एक बस एक बड़ा मैं sensitively भी कोईप लादा़र प्राफ्टा एक बड़ा है, उनने खां़ पेड़ियर भी कोई़ प्रिया विशावल से इस विशाव झालत मैं झाल तुर के हम ढारी इह वल थास हु हुआ को ठालते है तुर कर भ compass और कि अट्छ है वह जो irty दुर को भी हमाला कि उडते है welी रु ein तुर цен तर फ्छ dark प्रप्रजुद प्रुट망 मेर प्रुद जों कि हम में एंग औरै właści हhou आओ झाल रलो अ ब massive और गोर गम नों साल 타 Place फिर्ल रडों इंग प्रूज जब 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 यह नंजन कोटे हमेशा मेरा रहेगा तुम ने लोगों की कमजोरी इसी में है कि उड़ते ही गिर जाते है कि उड़ते है कि उड़ते है कि उड़ते है भुब है कि अब़ते खरी जाते है जब हम लोगो गुस्सा आता है तो तुम जैसे अमीर मिट जाते हैं जोपड़ पट्टी से जो भी लोग यहां आएंगे उनके आने तक यह यहीं पड़ा रहे है अब दोल उमर की तरह जिसने पाला था उसकी भी ऐसी कहानी बन गई है जोग जढ़ाहे जोगाम इंढे तरहू कि अजानी Turkish कहानी खीत रहा जाओ़ाई बनी कहानी मिग भी कहार IM जा ना चाहे थे चा है बनी मिग मुए्ड़ाई उर भाण भी यहाई है зы ojos ж appGAN...' झाल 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 क्पान पुट झाल क्पान ज क्पान क्पान स्टे। क्पान झाल युप युझ युझ झाल झाल इनकी जिन्दगी में भी अब रोश्णी उगने लगी है अपनी पुरानी तकलीफों को भूलकर लोग अब वापस अपने कहों लोटने लगे है नंजे कोटे का वो दर्दनाक इतिहास आज सिर्फ एक कहानी बनकर रह गया है नंजे कोटे में जो अत्याचार हो रहा था उसे रोकने के लिए जिस एक नायक के आने की उमीद थी वो नायक आया भी था और शायद वो लोटकर वापस फिर आएगा नई सोच नई शुरुवात नई योजना उस शक्स के आने का ही इंतजार कर रही है के आने के लिए तुमने किसी की परमिशन ली थी क्या कि बहुँआ है यहां आकर उधम मचा देते हो यह दोड़ना पुरी मेरा इलाका है यहां से कोई भी बचकर जा नहीं सकता भूपर वाला भी मुझसे बचकर नहीं जा सकता यहां किसे क्या करना है और कैसे जिना है उसका फैसला मैं करता हूँ मुझे मिटाने वाला कोई पैदा नहीं हुआ अग कोई मुझसे माफी मांगे आगया आएगा या फिर मैं उसका सर काट दूँ क्या कोई परिशानी है क्या